टैक्स से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Market Times TV. मैं हूं आपके साथ शालिनी श्रीवास्तव। बड़ी खबर की शुरुआत करते हैं। आजकल पेट्रोल, डीजल या गैस की कीमतें सुनकर सर घूम जाता है, क्योंकि इनके जो दाम है वो आसमान छू रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ सब्जियों में इस साल प्याज, टमाटर की कीमतों में बढ़त न आने की कमी अकेला नींबू ही पूरा कर रहा है। गर्मी की शुरुआत के साथ नींबू की कीमतों में तेज उछाल देखने को मिल रहा है और कीमतें तीन सौ पचास रुपए प्रति किलो तक पहुंच गई हैं। कीमतों में ये उछाल बढ़ती गर्मी के बीच नींबू की बढ़ती मांग की वजह से देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही डीजल की कीमतों में बढ़त की वजह से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ने से भी दबाव बना हुआ है। वहीं मिर्च की कीम, कीमतें भी दो सौ रुपए प्रति किलो का स्तर पार कर गई है। यानी अब आपके सामने महंगाई को महंगाई को जो महंगाई की जो बात है वो एकदम ऊपर पहुंच गई है। वहीं नींबू की कीमतें दिल्ली एन सी आर में फिलहाल तीन सौ पचास रुपए और मिर्च की कीमत दो सौ रुपए प्रति किलो पहुंच गई है। अप्रैल की शुरुआत में ही नींबू दो सौ चालीस रुपए प्रति किलो और मिर्च एक सौ बीस रुपए प्रति किलो के स्तर पर मिल रहा था। यानी महज कुल कुछ ही दिनों में ही नींबू एक सौ दस रुपए और मिर्च अस्सी रुपए प्रति किलो तक महंगी हो गई है। वहीं मीडिया में आई खबरों के मुताबिक महाराष्ट्र में नींबू के थोक दाम दो सौ रुपए से लेकर तीन सौ रुपए प्रति किलो तक पहुंच चुके हैं। यही खुदरा बाजार में ये नींबू तीन सौ रुपए से चार सौ रुपए प्रति किलो तक पहुंच चुके हैं। आमतौर पर नींबू की कीमत सौ रुपए प्रति किलो से नीचे ही रहती है। हालांकि इस बार कीमतें काफी ऊपर पहुंच चुकी है। आशंका जताई जा रही है कि फिलहाल नींबू के दाम कुछ समय तक ऊपर ही रहेंगे। वहीं आमतौर पर सब्जियों के साथ खरीद में मुफ्त में मिलने वाली मिर्च भी पिछले कुछ समय से लगातार सौ रुपए प्रति किलो के ऊपर बनी हुई थी। सप्लाई में असर पड़ने के साथ ही अब ये दो सौ रुपए प्रति किलो का आंकड़ा पार कर चुकी है। गर्मियों के साथ नींबू की मांग काफी बढ़ जाती है और इस साल अप्रैल के शुरुआत में ही लू चलने से नींबू की मांग में सप्लाई के मुकाबले तेजी देखने को मिली है, जिससे कीमतों में उठाव भी आया है। वहीं कीमतों में बढ़त के लिए डीजल कीमतों में तेजी भी कुछ असर डाल रही है। महंगे डीजल के आ, सामान लाने ले जाने की लागत बढ़ी है, जिसका असर खुदरा कीमतों पर पड़ रहा है। कारोबारियों की माने तो करीब पचास सालों में नींबू की कीमतों में इतना इतना उछाल देखने को मिल रहा है। वहीं देश के कुछ हिस्सों में फसल तैयार होते वक्त बेमौसम बारिश से उपज पर भी असर पड़ने की खबर है। इन सभी इन सभी बातों से ये बताया जा रहा है कि रिकॉर्ड उछाल जो है वो देखने को मिल रहा है। वहीं दूसरी तरफ मिर्च की कीमतों में तेजी भी है। वहीं घटती सप्लाई की वजह से ये देखने को मिल रही है। दिल्ली एन सी आर में दिल्ली एन सी आर में और उसके आसपास के इलाकों से सप्लाई घट गई है और फिलहाल मिर्च की सप्लाई दूसरे राज्यों से हो रही है। वहीं सीमित सप्लाई और इसकी कीमत है वो तेज बनी हुई है। तो बड़ी खबर में अभी बस इतना ही और बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए Market Times TV के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।